राजस्थान (Rajasthan) में कहर बरपाएगा biparjoy, सीएम गहलोत ने की आपात बैठक, अफसरों को अलर्ट रहने के दिए निर्देश। अरब सागर से उठा बिपरजॉय तूफान भारत और पाकिस्तान में तबाही मचाने को तैयार है। बल्कि मांडवी में तेज हवाओं के साथ तेज बारिश भी हो रही है। तो वहीं biparjoy को लेकर मौसम विभाग ने राजस्थान में भी भारी बारिश का रेड अलर्ट जारी कर दिया है। बल्कि 48 घंटे में चक्रवाती तूफान biparjoy के राजस्थान में एंट्री करने की भी उम्मीद जताई जाने लगी है। तेजी से बढ़ रहे तूफान का सबसे ज्यादा असर बाड़मेर जिले में देखने को मिल सकता है। बाड़मेर, जोधपुर, जालौन, नागौर और पाली में तेज बारिश के साथ तेज हवाओं का दौर देखने को मिल भी सकता है। इसी के मद्देनजर मौसम विभाग ने इन जिलों में रेड अलर्ट जारी किया है। राजस्थान के ज्यादातर जिलों में ठंडी हवाओं का दौर देखने को भी मिला है। दिन में शुरू हुआ ये सिलसिला रात भर चलता रहा। कुछ क्षेत्रों में हल्की बारिश भी हुई है। मौसम विभाग ने अन्य 16 जिलों में बारिश का ऑरेंज और येलो अलर्ट भी जारी किया है। इन जिलों में करीब 75 किलोमीटर की रफ्तार से तेज हवा चलने का अनुमान भी है। वहीं राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने सीएम हाउस पर biparjoy तूफान से संभावित नुकसान से बचाव के लिए तैयारियों की समीक्षा बैठक ली। बैठक में मौसम विभाग के अधिकारियों की ओर से बताया गया कि biparjoy तूफान 16 जून को दक्षिणी पश्चिमी राजस्थान में पहुंच सकता है।
यानी बाड़मेर जिले की तरफ आगे बढ़ेगा और 16 जून को दोपहर के समय देखेंगे तो इस सिस्टम का प्रवेश जो है वो राजस्थान में एंट्री करेगा। और जब जिस समय ये राजस्थान में प्रवेश करेगा उस टाइम इसकी जो इंटेंसिटी है वो साइक्लोन से एक स्टेप नीचे एज ए डिप्रेशन सिस्टम के रूप में प्रवेश करेगा। तो इसका जो मेन असर है आप जैसे ट्रैक से भी देख सकते हैं कि 16 जून को दोपहर के समय यदि देखें तो ये डीप डिप्रेशन होगा जिस समय ये राजस्थान में एंटर करेगा। 16 जून को जो साउथ वेस्ट राजस्थान का जो बाड़मेर और जालोर डिस्ट्रिक्ट्स हैं, ये हमने आज रेड वार्निंग इशू की है, क्योंकि 16 जून को आप देखेंगे कि जैसे ये सिस्टम साउथ वेस्ट राजस्थान की तरफ आगे बढ़ेगा तो भारी बारिश का दौर जो है वो शुरू होगा और सबसे ज्यादा एक्सट्रीमली हेवी रेनफॉल यानी 200 mm के आसपास या 200 mm को भी क्रॉस कर सकता है बाड़मेर और जालोर डिस्ट्रिक्ट में।
मुख्यमंत्री ने मौसम विभाग की अनुशंसा के अनुसार सभी संबंधित विभागों को बचाव और राहत कार्यों के लिए तैयार रहने के निर्देश भी दिए हैं। साथ ही सीएम ने कहा कि जिन जिलों के प्रभावित होने की संभावना है वहां बचाव और राहत के लिए जिला प्रशासन मुस्तैद रहे। इन जिलों में एनडीआरएफ, नागरिक सुरक्षा स्वयंसेवक, आपदा मित्र को शामिल कर जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की बैठक की जाए। साथ ही उन्होंने लोगों से अपील करते हुए कहा कि तूफान संभावित क्षेत्रों में जरूरी काम होने पर ही लोग घर से बाहर निकलें और जरूरत पड़ने पर सुरक्षित स्थानों पर चले जाएं।
इस बैठक में बताया गया है कि राज्य सरकार की तरफ से सभी जिला कलेक्टर और संबंधित विभागों को 24 घंटे चक्रवात और बाढ़ नियंत्रण कक्ष संचालित करने के निर्देश भी दिए गए हैं। तूफान से प्रभावित लोगों के बचाव के लिए प्रदेश में जयपुर, कोटा, भरतपुर, उदयपुर और अजमेर, जोधपुर और बीकानेर में एसडीआरएफ की 8 कंपनियां और किशनगढ़, अजमेर में एनडीआरएफ की 1 कंपनी तैनात करने के निर्देश भी दिए गए हैं। आपको बता दें, इस बैठक में आपदा प्रबंधन मंत्री गोविंद राम मेघवाल, कृषि मंत्री लालचंद कटारिया, आपदा प्रबंधन राज्य मंत्री अशोक चांदना, गृह राज्य मंत्री राजेंद्र यादव भी मौजूद रहे थे। लेकिन जिस तरह से मौसम विभाग ने प्रदेश में अगले 48 घंटे में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है, इसे देखते हुए बीएसएफ और आपदा प्रबंधन की टीमें भी तैनात हो गई हैं और वो हर तरीके से इस आपदा से निपटने के लिए तैयार भी हैं। इस खबर में बस इतना ही। अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।